Hello guys, welcome back to my channel learning tips. So आज हम जिस टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं वो है चैप्टर नंबर टू Indian economy का five year plans in india. India के पाँच साल के प्लान्स। अब ये पाँच साल के प्लान्स है क्या, इसको आज हम समझेंगे। आपने चैप्टर नंबर वन में जो पढ़ा था वो पढ़ा था ईव ऑफ इंडिपेंडेंस के टाइम पर जो ब्रिटिश रूल था उस टाइम पर जो हमारी इकोनॉमी थी वो कैसी थी। वो हमें पता है इकोनॉमी बहुत ज़्यादा स्टेगनेंट थी, यानी कि बहुत रुकी हुई थी, इकोनॉमी आगे नहीं बढ़ रही थी। तो उस इकोनॉमी को आगे बढ़ाने के लिए, उस इकोनॉमी को आगे ले जाने के लिए पाँच साल प्लान बनाए गए, यानी कि फाइव ईयर के प्लान्स बनाए गए। और उन पाँच साल के प्लान बनाने के एक मकसद था कि Indian economy को किस तरीके से हमें ग्रोथ करवाना है और ऊपर ले जाना है। अब आ जाता है इकोनॉमिक प्लानिंग थी क्या। इकोनॉमिक प्लानिंग जो थी उसका मतलब अगर हम देखें तो उसका मतलब ये था कि जो इंडिया की जो हमारी जो कंट्री है उसके जो रिसोर्स हैं उसको डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटी और अलग अलग तरीक़ों से, उनकी प्रायोरिटी के हिसाब से, उनकी ज़रूरत के हिसाब से उनका इस्तेमाल करना और उनको बचा करके रखना। अब इन इंडिया, इंडिया के अंदर ये प्लान, प्लानिंग आई कैसे या इंडिया के दिमाग में ये आइडिया आया कैसे? तो अगर हम बात करें तो जब इंडिया के दिमाग में ये प्लान आया तो उसमें सबसे पहले उन्होंने जो सेट किया, प्लानिंग कमीशन को सेट किया, और वो सेट किया 1950 में, और जिसके चेयरमैन खुद उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू बने, क्योंकि वो ये चाहते थे कि किसी तरीके से जो देश है वो तरक्की कर जाए। उसके बाद 2015 में जो प्लानिंग कमीशन बनाया गया था उसको डिसॉल्व कर दिया गया और उसकी जगह नीति आयोग को लाया गया। और जो नीति आयोग था उसका भी काम सेम वही था जो काम प्लानिंग कमीशन किया करती थी, सेम वही था। अब प्लानिंग कमीशन है क्या, वो काम क्या करती थी, वो वर्क क्या करती है, वो हम इस चैप्टर के अंदर आगे पढ़ेंगे। लेकिन अगर मैं तुम्हें सिंपल सा बता दूं तो सिंपल सी एक डेफिनेशन इसकी ये है कि आप अपने घर के अंदर देखें, आपके जो फादर हैं वो क्या करते हैं, पैसा कमाते हैं। आप लोग क्या करते हैं, घर में फूड खाते हैं। और आपकी जो मदर है उनका काम होता है प्लानिंग करना। प्लानिंग कैसी कि जब आपके फादर पर मंथ टेन थाउजेंड उनको हाथ में ला करके देंगे तो वो क्या करेंगी, वो उसकी प्लानिंग करेंगे कितने का राशन आएगा, कितने का सिलेंडर आएगा, कितने का घी तेल आएगा, कितने फीस में जाएंगे, कितने आपके बचत में रखे जाएंगे और कितने आपकी पॉकेट मनी में दिए जाएंगे। तो ये पूरी की पूरी प्लानिंग होती है, ठीक है। अब ये प्लानिंग पर मंथ भी हो सकती है और पर ईयर भी हो सकती है। पर मंथ कैसे होती है, वो मंथली के हिसाब से निकालती है। पर ईयर कैसे होती है, पर ईयर के हिसाब से निकालती है। तो जिस तरीके से एक महीने की उन्होंने प्लानिंग करी, उसी तरीके से हमारे देश की जो सरकार है वो पाँच साल की प्लानिंग करती है कि अगले पाँच साल में हमें किन सेक्टर पे ध्यान देना है और कौन से सेक्टर को डेवलप करना है। और ये सारी की सारी चीज़ें कौन देखता है, ये सारी की सारी चीज़ें पहले प्लानिंग कमीशन देखती थी और अब प्लानिंग कमीशन का नाम चेंज हो गया है तो नीति आयोग कर दिया गया है, तो नीति आयोग देखता है।
तो सिंपल सी डेफिनेशन इसकी ये है कि जैसे आपके घर में आपकी मदर आपका बजट बनाती हैं, उसके प्लानिंग करती हैं कि अगले महीने का राशन को कितना आना है कितना नहीं आना है। अब कई बार क्या होता है कि राशन महंगा हो गया, या कई बार हो गया कि आपके फादर की सैलरी कट करके आ गई, या इस बार प्रॉफिट कम हुआ, तो उन्हें उस उन पैसों में भी एडजस्ट करना पड़ता है और आपकी ज़रूरतों को पूरा करना पड़ता है। सेम वही काम नीति आयोग और प्लानिंग कमीशन का होता है। अब बात करते हैं five year plans in india. India के अंदर पाँच साल के प्लान्स किस तरीके से आए। अगर हम बात करें, इंडिया ने जो एडॉप्ट किया था वो एडॉप्ट किया था फाइव ईयर प्लान, और वो कहाँ से? सोवियत यूनियन से। सोवियत यूनियन के थ्रू उन्हें पता चला है किस तरीके से हम पाँच साल के प्लान बना सकते हैं। अब आगे बात करते हैं, the first five year plan was introduce. जो पाँच, पहले पाँच साल के प्लान थे वो जब इंट्रोड्यूस किए गए वो किए गए 1951 में। जो पहले पाँच साल का प्लान है वो फा-, 1951 में इंट्रोड्यूस किया गया, और उसमें सबसे ज़्यादा जो उन्होंने ध्यान दिया वो एग्रीकल्चर सेक्टर पर ध्यान दिया। और जो लास्ट प्लान था वो 2012 का प्लान है। In between these means some annual plans were also introduced as these three annual plans from April 1966 and March 1969. जिस तरीके से पाँच साल के प्लान बनाए गए उसी तरीके से थ्री ईयर के एनुअल प्लान्स भी बनाए गए अप्रैल 1966 टू मार्च 1969। ये थ्री ईयर के प्लान थे। उसके बाद फिर एनुअल प्लान्स भी कई सारे बने, जैसे वन अप्रैल 1979 टू 1980, और टू एनुअल प्लान्स भी बने 1990 टू 1992। तो ये कह सकते हैं कि जिस साल में जिन प्लान्स की ज़रूरत पड़ी उस प्लान्स को बनाए गए। फाइव ईयर की नीड हुई तो फाइव ईयर बनाए गए, थ्री ईयर की नीड हुई तो थ्री ईयर के लिए बनाए गए, टू ईयर की नीड हुई तो टू ईयर के लिए, और कहीं कहीं पर एनुअल की नीड हुई तो उन्होंने एनुअल के लिए बनाए। It is important to note that the plan document not only specify the objective to the achieved in a five year of plan, but also what is to be achieved in the long run. Long term plan is called prospective plan. अब बात करते हैं need for planning in india की। क्यों ज़रूरत थी भारत को इन प्लानिंग की, क्या वजह थी? तो वजह सिंपल सी है, India inherited from the British a backward and a stagnant economy as the level of output productivity were low. It needed a big push of investment support by the government, hence the resource to economic planning. अगर हम बात करें तो जो इंडिया था उसको एक बहुत बड़े पुश की ज़रूरत थी, क्योंकि आज़ादी के बाद हमारी जो, जब देश आज़ाद हुआ तो उस टाइम पर इकोनॉमी बहुत ज़्यादा स्टेगनेंट थी, बहुत ज़्यादा बैकवर्ड थी, इन, आ, हमारा आउटपुट बहुत कम था, हमारी प्रोडक्टिविटी बहुत कम थी। तो हमें ज़रूरत थी बहुत बड़े इन्वेस्टमेंट की और ज़रूरत थी गवर्नमेंट को एक बड़ा पुश देने की, जिस वजह से पाँच साल के प्लान बनाए गए और उन प्लान्स के अंदर ये रखा गया कि किन पाँच साल में कौन से डिपार्टमेंट को हमें आगे लेकर के आना है। अब आ जाता है five year economic system and planning of India. Economic system और किस तरीके से प्लान किया गया इंडिया में। Indian system refers to economic order in the country. The system of production, सबसे पहले उन्होंने देखा कि जो प्रोडक्शन है उसको किस तरीके से बढ़ाया जाए, फिर देखा गया कि रिसोर्सेज को किस तरीके से बचाया जाए, फिर ये देखा गया कि माल को किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया जाए और किस तरीके से उसको सर्विस प्रोवाइड कराया जाए। तो ब्रॉडली अगर हम देखे जाए तो इकोनॉमी को जो थ्री टाइप्स हैं, सबसे पहले बात आती है कैपिटलिस्ट इकोनॉमी। अगर हम कैपिटलिस्ट इकोनॉमी की बात करें तो when market force are allow to functions freely without intervention from the government. अगर मार्केट में कोई भी काम हो रहा है और उसके अंदर सरकार का कोई भी इंटरवेंशन नहीं होता तो उस इकोनॉमी को कैपिटलिस्ट इकोनॉमी कहा जाता है या उसे मार्केट इकोनॉमी भी कहा जाता है। जैसे आपके दुकानदार हैं, दुकानदार कितने का माल खरीद रहा है, कितने का बेच रहा है, कितना उसे प्रॉफिट हो रहा है, उससे सरकार को कोई मतलब नहीं है। सरकार तो सिर्फ आपसे टैक्स लेती है। वो टैक्स कौन सा होता है? सेल टैक्स हो गया, इनकम टैक्स हो गया और आपका जीएसटी हो गया। लेकिन सरकार कभी आपसे ये नहीं पूछने आती कि आपको कितना प्रॉफिट हुआ, कितना मुनाफा हुआ। क्यों? क्योंकि सरकार को इससे कोई मतलब नहीं है। तो ये जो इकोनॉमी होती है ये कहलाती है मार्केट इकोनॉमी। अब इस इकोनॉमी का फीचर्स क्या है? इस इकोनॉमी का फीचर है there is a private ownership means of production. यहाँ पे जो प्रोडक्शन है या जो काम हो रहा है वो प्राइवेट हो रहा है। जैसे आपकी दुकान है, प्राइवेट है, आपकी कोई कंपनी है, प्राइवेट है, तो वहाँ सरकार का तो नहीं होता, पब्लिक सेक्टर तो है नहीं, प्राइवेट सेक्टर है। बस आपको तो टैक्सेस पे करने हैं, टैक्सेस पे कर दिए तो आपसे सरकार कोई सवाल नहीं करती। दूसरा, means of production are used a manner such that the profit are maximise if labour is cheap, labour is intensive method of production is employed and vice versa. इसके अंदर ये देखा जाता है, मेन जो उसके अंदर मकसद होता है वो होता है प्रॉफिट का। प्रॉफिट उनको कमाना होता है। जितनी भी प्राइवेट कंपनी है या जितने भी प्राइवेट दुकानदार हैं उन्हें हमेशा क्या चाहिए होता है? प्रॉफिट चाहिए होता है। और प्रॉफिट के लिए उन्हें क्या चाहिए? एक अच्छी लेबर चाहिए और लेबर से उनको काम चाहिए। लेबर काम अच्छा करेगी, सस्ते में उन्हें लेबर मिलेगी, तो जाहिर सी बात है उनको प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा होगा। Good can be sold at the profit either in domestic market और फॉरेन मार्केट। वो अपने माल को लोकल में भी बेचते हैं और फॉरेन कंट्री में भी बेचते हैं, यानी कि विदेशों में भी बेचते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन की। The distribution of goods among the people happens on the basis of purchasing power. यहाँ पे अगर बात करें डिस्ट्रीब्यूशन की, जब कभी भी कोई माल बेचा जाता है तो उसमें सबसे बड़ी पावर होती है परचेजिंग पावर। अगर आप माल खरीदना अच्छा जानते हैं तो आप बेचेंगे भी अच्छा। अगर आपने माल ही ख़राब खरीद लिया तो क्या बनाएंगे? फॉर एग्जाम्पल मुझे चेयर बनानी है और मैंने लकड़ी ख़राब खरीद ली तो चेयर बनेगी कैसे, और जब वो बनेगी नहीं तो बिकेगी कैसे? The role of the government is largely confined to maintenance of law, law and order and defense of the country. Government का काम सिर्फ प्राइवेट कंपनी में ये चीज़ देखना होता है कि जो माल बन रहा है उससे किसी देश को कोई नुकसान तो नहीं होगा या लॉ एंड ऑर्डर का कोई नुकसान तो नहीं हो रहा है। अब आ जाता है मेरिट और डीमेरिट, फायदे और नुकसान। Merit, it promote self interest, profit are maximise and GDP growth are accelerated. अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पे प्रमोशन हमें खुद करना पड़ता है और मेन जो मकसद होता है इसका प्राइवेट कंपनी का, वो मेन मकसद होता है प्रॉफिट कमाना, और इससे जीडीपी को भी फ़ायदा होता है। अब इसके नुकसान क्या है? It ignore the collective interest of society. ये हमेशा प्राइवेट कंपनी जो है हमेशा ये भूल जाती है कि सोसाइटी को क्या फ़ायदा पहुंचाना है, और ये सोसाइटी को इग्नोर भी करके चलती है। Production is directed to safety needs and rich there is growth without social justice. और ना ही ये कभी ये ध्यान दे पाती, इनको सिर्फ प्रॉफिट कमाना होता है, ये इसके नुकसान है। कभी भी आप प्राइवेट कंपनी में जाओ, अगर आप एक लेबर हो तो आपको सेफ्टी बहुत कमी के साथ मिल पाती है। सेफ्टी क्यों नहीं मिल पाती? क्योंकि सेफ्टी इसलिए नहीं मिल पाती कि उनको अपना प्रॉफिट कमाना होता है। जैसे आपको याद हो Bhopal gas tragedy, Bhopal gas tragedy हुई क्यों थी? वो इसलिए हुई थी क्योंकि वहाँ पे जो पाइप्स लगाए गए थे वो पाइप्स जो थे वो अच्छी क्वालिटी के नहीं थे, जिस वजह से वो लीक कर, कर गए। दूसरी सबसे बड़ी बात, उसमें अमोनियम नाइट्रेट जैसी खतरनाक गैस का यूज़ किया जा रहा था, फिर भी सेफ्टी मेजरमेंट यानी कि लेबर को कोई भी सेफ्टी मेजरमेंट प्रोवाइड नहीं किया गया था, जिससे बहुत सारी जो लेबर कारखाने के अंदर थी या फैक्ट्री के अंदर थी उनकी डेथ हो गई थी। तो प्राइवेट कंपनी थी तो प्राइवेट कंपनी हमेशा प्रॉफिट देखती है, ये नहीं देखती कि सेफ्टी या समाज को कैसे बचा करके चलना है। अब आ जाती है सोशलिस्ट इकोनॉमी। सोशलिस्ट इकोनॉमी होती क्या है? In this economy, market resources are not freely operative and the government decide what to produce, how to produce and for whom to produce. It aims to maximize the social welfare. Socialist economy उस इकोनॉमी को कहा जाता है। यहाँ पे ये मार्केट की जो माल है या जो बेचा जाना है माल, वो सारा का सारा फ्री, फ्रीली हम नहीं बेच सकते। यहाँ पे सरकार डिसाइड करनी है क्या माल बेचना है, क्या माल बनाना है और उस माल को कब बेचना है। और ये भी देखा जाता है कि किस तरीके से उस माल से जनता को प्रॉफिट हो जाए या जनता को फ़ायदा हो जाए। तो ये सारी की सारी सोशलिस्ट इकोनॉमी कहलाती है। जैसे आपके शहर के अंदर मंडियाँ होती हैं, मंडियों में सरकार माल भेजती है, जैसे अनाज भेजती है, उसी तरीके से आपका डिपो होता है, डिपो पे आपको राशन मिलता है, तो सरकार ही तो भेज रही है। सरकार क्या भेज रही है? गेहूँ भेज रही है। अब उसे गेहूँ ही बेचना पड़ेगा। अगर सरकार मिट्टी का तेल बेचे भेजेगी तो मिट्टी का तेल बेचना होगा, अगर सरकार चीनी भेजे भेजेगी तो चीनी बेचनी होगी। तो जो सरकार भेजेगी वही उसे बेचना होगा। लेकिन यहाँ पे गेहूँ, तेल, चीनी बेचने का मकसद क्या है? मकसद यह है कि गरीब आदमी को कम दामों में अनाज मिल जाए। तो गरीब आदमी को कम दामों में अनाज क्यों दिया जा रहा है? ताकि समाज में कोई भूखा ना रहे, कोई गरीब ना परेशान ना हो। तो ये सोशलिस्ट इकोनॉमी है। अब आ जाते हैं इसके फीचर्स क्या है। Means of production are collectively own by the society, there is no private property. यहाँ पे जो प्रोडक्शन है वो सारा सोसाइटी के लिए होता है, प्राइवेट कुछ भी नहीं होता है। मतलब ये अब कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है किसी के अपने की। अब जो जैसे डिपो का ही ले लो, जो डिपो का ऑनर है कोई राशन अपने लिए थोड़ी ना बचा करके रखता है, और अगर रखता है तो अगर उसकी कंप्लेन हो गई तो वो सस्पेंड हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि राशन वो समाज के लिए है, सोसाइटी के लिए है, तो उसे सोसाइटी को बेचना है। तो ये सारी चीज़ें, ये सारी की सारी सोशलिस्ट इकोनॉमी का पार्ट है। अब आता है मीन्स ऑफ प्रोडक्शन। जो प्रोडक्शन है, the means of production are use in the manner such that social welfare is maximum. यहाँ पे सबसे ज़्यादा चीज़ देखी जाती है, वो देखी जाती है समाज की भलाई, यानी कि समाज का फ़ायदा। यहाँ पे डायरेक्ट गवर्नमेंट पार्टिसिपेट करती है। अब इसका फ़ायदा क्या है, नुकसान क्या है? फ़ायदा ये है कि यहाँ पे जो इनकम होती है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होती है, और यहाँ पे सोशल जस्टिस का प्रिंसिपल यूज़ किया जाता है, यानी कि वो रूल यूज़ किया जाता है जिसमें इंसाफ चाहिए। यानी कि ऐसा नहीं होता जैसे प्राइवेट कंपनी है या प्राइवेट स्कूल है, गवर्नमेंट स्कूल में ही ले लो, प्राइवेट स्कूल में जो सैलरी होती है, कभी भी आप देख लीजिएगा कि अगर एक फीमेल टीचर है तो उसकी सैलरी कम है, मेल टीचर है तो उसकी सैलरी ज़्यादा है। अगर कोई टीचर ज़्यादा एक्सपीरियंस का हो गया तो उसको ज़्यादा सैलरी मिलेगी, कम है तो कम सैलरी मिलेगी। अगर किसी की एज कम है तो उसे कम सैलरी मिलेगी, ज़्यादा है तो ज़्यादा मिलेगी। तो बहुत सारे अनइक्वालिटी दिखाई दी जाती है प्राइवेट सेक्टर में, जहाँ पे जिसको जो फ़ायदा हो गया वहाँ पे उससे पैसा खींच लिया। लेकिन गवर्नमेंट में आप चाहे फ्रेशर हैं चाहे आप 10 साल पुराने एक्सपीरियंस है, वहाँ पे सोशल जस्टिस का ध्यान रखा जाता है, इक्वालिटी रखी जाती है, उसको उसकी रैंक के हिसाब से वो लोग सैलरी पे करते हैं। उसके बाद आता है डीमेरिट। डीमेरिट की बात करें तो GDP growth remains a slow process. लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ा नुकसान क्या है, वो ये है कि जब हम समाज की भलाई कर रहे हैं तो प्रॉफिट कम ले रहे हैं, यहाँ पे ध्यान सारा ये गया है कि समाज की कैसे भलाई की जाए, तो जीडीपी जो है वो बहुत स्लोली ग्रोथ करती है। अब आ जाती है मिक्स्ड इकोनॉमी। मिक्स्ड इकोनॉमी की अगर हम बात करें तो हिंदुस्तान के अंदर मिक्स्ड इकोनॉमी का ही यूज़ होता है। When government market force together Drive what to produce, how to produce, from whom to produce, these is said to be mixed economy. Maximization of profit and social welfare go hand in hand in such an economy. Hindustan के अंदर जिस इकोनॉमी का इस्तेमाल किया जाता है वो इस्तेमाल होती है मिक्स इकोनॉमी। ये हमेशा ध्यान रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंडिया में सोशलिस्ट और कैपिटलिस्ट इकोनॉमी नहीं है, यहाँ पर मिक्स इकोनॉमी है, यानी कि दोनों का मिक्सचर है। यहाँ पे कई जगह पर सरकार और प्राइवेट दोनों मिलकर के काम करते हैं, जिसको हम पब्लिक सेक्टर भी कहते हैं। तो यहाँ पे दोनों चीज़ें होती हैं, यहाँ पे प्रॉफिट भी कमाया जाता है और समाज को प्रॉफिट, समाज की भलाई भी देखी जाती है। ये भी देखा जाता है कि समाज को फ़ायदा भी हो रहा है और ये भी देखा जाता है कि प्रॉफिट भी हो रहा है। अब इसके फीचर्स क्या हैं? यहाँ पे जो प्रोडक्शन है वो दोनों ओन करते हैं, गवर्नमेंट भी और प्राइवेट भी। वही मैंने आपको बताया पब्लिक सेक्टर। यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर का decisions are governed by the principles of profit maximisation while the public sector social welfare rules the roost. यहाँ पे जो ये जो सेक्टर हैं प्राइवेट या प्राइवेट सेक्टर यानी कि सॉरी पब्लिक सेक्टर जो है, वहाँ पे क्या होता है, पब्लिक सेक्टर के अंदर जो प्रिंसिपल्स हैं यानी कि जो रूल्स हैं वो रूल्स इस तरीके के होते हैं कि वहाँ पे प्रॉफिट भी आ जाए किसी तरीके से और जो समाज है उसकी भलाई भी हो जाए, यानी कि समाज की भलाई जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखती है और उसके साथ साथ प्रॉफिट भी, ताकि जीडीपी को भी फ़ायदा होता रहे और जनता को भी फ़ायदा होता रहे। इसके बाद बात करते हैं बोथ। चाहे आप प्राइवेट सेक्टर की बात करें चाहे पब्लिक सेक्टर की बात करें, दोनों ही सेक्टर जो हैं वो यहाँ पे बहुत अच्छा वर्क करते हैं। अब मेरिट और डीमेरिट की बात करते हैं। It is combine the merit of capitalist as well as a socialist economy. इसका फ़ायदा क्या है, यानी कि यहाँ पे कैपिटलिस्ट और सोशलिस्ट दोनों इकोनॉमी का फ़ायदा यहाँ पे मिल रहा है। अब मेरिट क्या है, the government sector is often inflicted with the corruption leading to low level of pro diversity. अगर हम बात करें तो जो गवर्नमेंट सेक्टर है वहाँ पे करप्शन बहुत ज़्यादा है, तो इस करप्शन के होने की वजह से हमें उतना फ़ायदा या हमारी जीडीपी को या हमारे सोशल वेलफेयर को इतना फ़ायदा नहीं हो पाता जितना कि फ़ायदा होना चाहिए। जैसे आप एक एग्जांपल ले लो, आपके एरिए में गली बननी है तो गली कौन बनवा रही है, सरकार बनवा रही है, लेकिन उसका ठेका कौन ले रहा है, प्राइवेट ले रहा है। तो प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों मिलकर के काम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे एक नुकसान होगा। जब गवर्नमेंट के ठेका छूटेगा, जब गवर्नमेंट ठेका छोड़ती है या गवर्नमेंट ठेका देती है तो वो किसी ऐसे इंसान को देती है जो उसका करीबी हो। अब उसका जो करीबी है वो क्या क्यों दे रही है उसको ठेका, वो इसलिए दे रही है ताकि वो प्रॉफिट उसे कमा करके दे। तो जो प्राइवेट ठेकेदार है वो क्या करेगा, वो अपना भी प्रॉफिट रखेगा और सरकार का भी प्रॉफिट निकालेगा। नुकसान किसका होगा, हम लोगों का होगा। तो यहाँ पे नुकसान भी हैं और फायदे भी हैं।
अब आ जाता है goals of planning in india. जो गोल्स हैं planning india के वो क्या है? कॉमन गोल्स वही five year plans. Therefore the generally studied as a common goals five year plan और objective of planning. The common goals of five year plans are, सबसे कॉमन गोल है वो है GDP growth. Increase the GDP depend dependence on the increase in resource base of the country. अगर हम जीडीपी की बात करें तो जीडीपी ग्रोथ कब होगी? जब हमारे देश के जो रिसोर्स हैं वो इंक्रीज होंगे, प्रोडक्शन इंक्रीज होगा, टेक्नोलॉजी इंक्रीज होगी। उसी तरीके से मॉडर्नाइजेशन, अगर हम लोग का टेक्नोलॉजी प्रोडक्शन बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है मॉडर्नाइजेशन होगा, नए नए आइडियाज़ होंगे, इनोवेशंस आएंगे। और इसी मॉडर्नाइजेशन को लेकर के हिंदुस्तान में क्या आया था? ग्रीन रिवॉल्यूशन आया था। ग्रीन रिवॉल्यूशन आने के मकसद क्या था? ग्रीन रिवॉल्यूशन का आने का मकसद ये था कि एग्रीकल्चर सेक्टर को किस तरीके से आगे बढ़ाया जाए। ग्रीन रिवॉल्यूशन के बारे में हम फर्स्ट चैप्टर में पढ़ चुके हैं, तो आपको बहुत अच्छे तरीके से याद होगा कि एच वाई बी सीड और फर्टिलाइजर पेस्टिसाइड प्रोवाइड कराए गए थे ताकि प्रोडक्शन बढ़ सके। फिर आता है self reliance and self sufficiency. Self reliance की अगर हम बात करें तो self reliance refer the state non dependence on the rest of world for the financial resource. अगर हम बात करें तो इसमें हमें ये ध्यान दे दिया गया कि किस तरीके से जो वर्ल्ड के ऊपर हम लोग डिपेंडेंस हैं उसका डिपेंडेंस ख़त्म हो सके और हम लोग अपने ही देश में प्रोडक्शन बढ़ा सकें। सेल्फ सफिशिएंसी की बात करें तो the state of non dependence upon the rest of the world for the essential supply in the domestic economy. अगर कोई भी माल ऐसा है जिसकी बाहर विदेशों में इतनी डिमांड नहीं है या हम उस विदेश के ऊपर हम डिपेंडेंस नहीं है, हमारे देश में इतनी उसकी प्रोडक्शन है, तो उसकी सप्लाई अच्छी हो। अगर उसकी सप्लाई अच्छी होगी तो प्रोडक्शन भी अच्छा होगा। तो इस गो इस वजह से दोनों ही चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। यानी कि अगर कोई बाहर का माल है जो हम बाहर के माल के ऊपर डिपेंडेंट हैं तो उस माल को हिंदुस्तान में बनाया जाए ताकि हम सेल्फ डिपेंडेंट हो जाएं। उसी तरीके से अगर कोई माल ऐसा है जो इंडिया में बहुत अच्छा बन रहा है और विदेश में उसकी ज़रूरत नहीं है, तो इंडिया में उसकी इतनी प्रोडक्शन हो जाए कि वो डोमेस्टिक लेवल पर अच्छा बिक जाए और कम रेट में बिक जाए। फिर आता है इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन और equality. Economic growth would become a meaningless exercise if the benefit of growth accrues only a handful and people in the society. अगर हम बात करें इकोनॉमिक ग्रोथ की तो इकोनॉमिक ग्रोथ एक मीनिंगलेस है। कभी इकोनॉमिक की ग्रोथ अच्छी हो जाती है, कभी अच्छी नहीं भी हो पाती है। तो इसका जो बेनिफिट्स है वो दोनों को पहुंचता है, सरकार को भी पहुंचता है और सोसाइटी को भी पहुंचता है। तो कहीं ना कहीं इसमें इक्वालिटी बनी रहती है।
इसके बाद अगर हम बात करें अचीवमेंट्स ऑफ गोल्स की, अचीवमेंट्स और गोल्स क्या हैं हमारे फाइव ईयर प्लान्स के जो हमने बनाए। The syllabus of restricted the study of achievements of goals of planning drive the period 1950 to 1990. 1950 से 1990 तक के जो प्लान्स थे उनसे, उन फाइव ईयर प्लान से हमें क्या-क्या फ़ायदा हुआ। सबसे पहला फ़ायदा हुआ इंक्रीज इन नेशनल इनकम, हमारी नेशनल इनकम बढ़ गई। जहां नेशनल इनकम आज़ादी के टाइम पर 0.5% पर एनम थी, वहीं सेवेंथ प्लान में वो रिकॉर्ड की गई 5.8%, यानी कि 5.3% का प्रॉफिट हुआ नेशनल इनकम में। Number 2, reforms in agriculture. Five year plans से जो सबसे बड़ा फ़ायदा हुआ वो फ़ायदा हुआ एग्रीकल्चर को। कैसे? एक तो लैंड रिफॉर्म्स और दूसरा through the empowerment of technology. Technology आई तो टेक्नोलॉजी के आने से एग्रीकल्चर बढ़ा और उसी तरीके से लैंड रिफॉर्म्स, यानी कि ज़मीन का भी बहुत फ़ायदा हुआ। फिर आता है growth and diversification of industry. Five year plans का सेकंड मैंने आपको बताया था, फर्स्ट फाइव ईयर में जहां एग्रीकल्चर के लिए मेहनत की गई, अगले फाइव ईयर प्लान में इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए मेहनत की गई, तो उससे बड़ा पुश मिला और जो कैपिटल थी उसको बड़ा फ़ायदा हुआ और इन्वेस्टमेंट बढ़ा और इंडस्ट्री भी बढ़ी। फिर आता है इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर। मीन अब जब जाहिर सी बात है एग्रीकल्चर बढ़ेगा, इंडस्ट्री बढ़ेगी, तो जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है वो खुद ही बढ़ जाएगा। तो ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन, इरिगेशन, इरिगेशन आपको पता है पानी की सप्लाई, पानी की सप्लाई एग्रीकल्चर में आ जाती है, पावर जनरेशन, उसी तरीके से बैंकिंग, इंश्योरेंस, ये सारी सारी फैसिलिटी बढ़ गई। जाहिर सी बात है जब हमारे पास पैसा होगा तो हम इंश्योरेंस भी कराएंगे, पैसा बैंक में भी रखेंगे। उसी तरीके से हमारे पास पैसा होगा तो जाहिर सी बात है बिजली भी होगी और पानी भी होगा, कम्युनिकेशन भी बढ़ेगी। कम्युनिकेशन क्या भाई, mobile phone, cell phone, business बढ़ेगा तो हमें नीड पड़ती है कम्युनिकेशन की, ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है, तो ये, ये फ़ायदे हुए। उसके बाद बात करते हैं हम, ये जितने भी एलिमेंट्स हमने पढ़े, चाहे इरिगेशन, चाहे आपका, अ, इंश्योरेंस, बैंकिंग, ये सारे के सारे की एलिमेंट्स माने जाते हैं इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर के। फिर आता है सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर, समाज का भी फ़ायदा हुआ। समाज में क्या इसका, इसका हेल्थ, एजुकेशन फैसिलिटी जो है उसका बूस्टअप हुआ। जहां अगर हम बात करें आज़ादी के टाइम पे सिर्फ 20,000 के समथिंग स्कूल्स और कॉलेजेस थे, आज 2 लाख के समथिंग कॉलेजेस हैं। स्कूल्स भी टू फाइव लाख से ज़्यादा स्कूल्स ना हो, जो कि प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों मिला करके बैठ जाते हैं। तो पहले कितना कम थे वो आज कितना ज़्यादा है। पहले लिटरेसी रेट कितना था, 16% था, और आज लिटरेसी रेट हमारे देश का 65% हो गया है। तो जो लिटरेसी रेट है धीरे धीरे बढ़ रहा है और आने, अब अगर हम आज की बात करें तो 70% तक पहुंच गया होगा। और कई स्टेट तो ऐसे हैं जहां पे लिटरेसी रेट में एक बहुत ज़्यादा बूस्टअप हुआ है।
उसी तरीके से डेथ रेट और बर्थ रेट में भी काफ़ी फ़ायदा हुआ। डेथ रेट कम हुई, जब हेल्थ हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ा तो डेथ रेट कम हुई। आप, आपको ये भी पता होगा कि इंडिया जो है वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर माना जाता है डॉक्टर्स का। डॉक्टर्स की सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन हिंदुस्तान में है और सबसे ज़्यादा डॉक्टर्स जो हिंदुस्तान से बनते हैं वो सिर्फ नुकसान क्या है, नुकसान हमें ये है कि हमारे देश के जो डॉक्टर है, डॉक्टर बनने के बाद वो हिंदुस्तान से बाहर चले जाते हैं और अपनी जो सेवाएं हैं वो विदेशों में देते हैं, जिस वजह से हमें लगता है कि जो डॉक्टर्स हैं वो हिंदुस्तान में कम है। लेकिन अगर आप कभी लंदन या ब्रिटेन या कनाडा जैसी कंट्री में जाए या न्यूजीलैंड जैसी कंट्री में जाए, तो वहाँ पे आपको बहुत सारे इंडियन डॉक्टर्स देखने को मिल जाएंगे। अब वो इंडियन डॉक्टर्स क्यों? क्योंकि उनको वहाँ पे ज़्यादा प्रॉफिट मिलता है, ज़्यादा इनकम होती है, सो that means वो इंडिया से बाहर चले जाते हैं, जबकि प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा है इंडिया का। अगर हम इंटरनेशनल ट्रेड की बात करें तो Indian economy 1950 से 1990 तक जो ग्रोथ थी नेशनल इनकम की वो काफ़ी अच्छी रही और काफ़ी सारे इकोनॉमी में बदलाव हुए, but there are certain dark spot in the stark failure. लेकिन कई सारे डार्क स्पॉट भी पड़े। डार्क स्पॉट का मतलब कई सारी चीज़ें फेल भी रहीं, जैसे we failed आ एडिकेट पॉवर्टी, हम गरीबी नहीं मिटा सके। We fail a curb of high rate of inflations, हम बहुत सारी चीज़ों में पीछे रहे, हम कई सारी चीज़ें इंफ्रास्ट्रक्चर में पीछे रहे, इंफ्रास्ट्रक्चर हम आगे नहीं बढ़ा सके। हम फेल्ड रहे अनएम्प्लॉयमेंट में। आज भी हमारे देश का सबसे बड़ा मुद्दा गरीबी और जॉबलेस इंडिया यानी कि अनएम्प्लॉयमेंट है। हम फेल्ड रहे इकोनॉमिक और सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में, bring the momentum of the process of growth, यानी कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनमें हमें फ़ायदा भी हुआ और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनमें हमें नुकसान भी हुआ। सो, आज ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया है। ये मैंने नोट्स आपको शॉर्ट में करके बनवाए हैं ताकि आप शॉर्ट में इस चैप्टर को इजी वे में समझ सके कि उसने क्या कहा गया। तो आप ये बात तो समझ ही गए होंगे कि पूरा का पूरा चैप्टर फाइव ईयर प्लान्स के ऊपर है और फाइव ईयर प्लान्स भी जो मेन है वो 1951 से लेकर के 1990 तक के, क्योंकि 1991 से लेकर के आगे आज तक के जितने भी प्लान्स हैं वो प्लान्स में जो प्लानिंग थी यानी कि जो तरीका था उसका वो बदल गया था, यानी कि प्लानिंग बनाने का तरीका बदल गया था। तो 1990 तक के फाइव ईयर के प्लान्स जो हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट थे और उसके अंदर जो कमियां थी वो भी आपने लास्ट में पढ़ ली और जो उसकी खूबियाँ थी वो भी आपने पढ़ ली। तो आप ये समझ गए होंगे कि पूरा पूरा चैप्टर फाइव ईयर प्लान्स का है। चैप्टर ये आपका कंप्लीट हो गया है। अगर आपको नोट्स मुझसे चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कह दें और आप कमेंट बॉक्स में मुझे बोलेंगे तो मैं आपको आपके नोट्स प्रोवाइड करा दूंगा। अदरवाइज़ आप इसके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। सो, बस लास्ट में आपको मैं यही कहूँगा, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो के व्यूज़ बढ़ाएं, क्योंकि जितने ज़्यादा व्यूज़ बढ़ेंगे उतना ही ज़्यादा मुझे प्रॉफिट होगा और मैं आपके लिए नए नए नोट्स बना करके आपके लिए वीडियो लाता रहूँगा। सो बाय, और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Bye bye.